Good morning everyone. My name is Ankit and today we are going to discuss a very important topic that is stages of moral development. हमने लास्ट वीडियो में जाना था कि जो कोलबर्ग ने अपनी थ्योरी दी थी वो किस बेसिस पे दी थी, मोरल्स क्या होते हैं, हिज डिलेमा क्या है, मोरल रीजनिंग क्या होती है और कितने लेवल्स होते हैं आपके मोरल मोरल रीजनिंग के या मोरल डेवलपमेंट के। तो आज हम उसके स्टेजेस के बारे में जानेंगे। सो स्टेजेस के बारे में जानने से पहले हम एक वर्ड का मीनिंग समझ लेते हैं जो कि है कन्वेंशन। कन्वेंशन का बेसिक मीनिंग ये होता है कि परंपरा, कोई भी चीज़ जो कि पहले से चलती हुई आ रही है या फिर जनरली जो हम आप तो आम तौर पे किसी भी कंडीशन में करते हैं। इसको एक एग्जांपल से देखते हैं। जैसे एक बच्चा होता है, वो पैदा होता है तो वो शुरू में क्या होता है, वो सिर्फ घर पे रहता है, खेलता है, कूदता है, खाता है, पीता है, टीवी देखता है, इधर उधर घूमता है और कुछ नहीं करता। लेकिन जैसे ही वो आपका तीन साल का होता है या साढ़े तीन साल का होता है तो फिर हम उसको स्कूल में भेज देते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि वो जो अपनी स्कूलिंग है उसको पूरा कर पाए, लोगों के बारे में जान पाए, चीज़ें सीख पाए और घर के अलावा भी जो आसपास का बाहर का जो वातावरण है उसको जान पाए, लोगों से किस तरह से बात की जाती है वो सीख पाए। फिर वो जब वो और बड़ा होता है और स्कूलिंग कर लेता है, अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लेता है, तो फिर वो जॉब करने लगता है या फिर नॉर्मली लोग बिजनेस भी करते हैं या और कोई तरीका ढूंढते हैं जिससे वो पैसे कमा सकें। साथ ही साथ जब वो पैसे कमाने लगता है, उसकी एज हो जाती है पच्चीस छब्बीस, फिर वो शादी कर लेता है नॉर्मली ऐसा होता है। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं जो हमारे सोसाइटी में आ, होती हैं, ये सब किसने डिसाइड की? ये हमने ही डिसाइड की और ये विद द टाइम चलती हुई आ रही है। हमने विद द टाइम ऐसे सिस्टम्स बनाए हैं, ऐसे कन्वेंशंस बनाए हैं, रूल्स बनाए हैं जो कि ये डिसाइड करते हैं कि हमें आगे लाइफ में किस तरह से अपनी लाइफ जीनी है। नॉर्मल अगर देखा जाए तो इसी कन्वेंशन का बेसिक मीनिंग ये होता है। सो, जो आपके कोलबर्ग हैं उन्होंने जो अपनी पहली जो लेवल दिया है वो है Pre conventional Morality. जो कन्वेंशनल वर्ड मिला है, बना है, वो कन्वेंशन से ही बना है। कन्वेंशनल का मीनिंग हो गया परंपरागत। तो देखते हैं हम अपना पहला लेवल जो कि है Pre conventional Morality. इस इस स्टेज में क्या होता है, बच्चा आपका दो साल से बड़ा हो जाता है। अब वो चीज़ों के बारे में जजमेंट बनाने लगता है कि कौन सी चीज़ सही है और कौन सी गलत है। लेकिन जो भी वो जजमेंट बनाता है उसका बेसिस होता है दूसरे लोग, कि दूसरे लोग क्या बोलते हैं उसके बारे में। एंड दूसरे लोग से मेनली स्पेसिफिकली मेरा यहाँ पे जो मतलब है वो है उसके पेरेंट्स या उसके जो एल्डर्स हैं।
ये स्टेज जो पाई जाती है, ये जो लेवल पाया जाता है वो पाया जाता है नौ साल से छोटे बच्चों के अंडर। इसके अंदर दो स्टेज आती हैं, पहली है obedience and punishment and second है Individualism and Exchange. तो जो पहली स्टेज है वो दो से चार साल के बच्चों में नॉर्मली पाई जाती है, जिसके बारे में हम अब पढ़ते हैं। सो obedience का जो बेसिक मीनिंग होता है वो ये होता है कि आज्ञा का पालन करना, और punishment आप लोग जानते ही हैं, पिटाई होना या पिटाई करना। तो जो बच्चे होते हैं फर्स्ट स्टेज के, वो मोरालिटी को obedience के टर्म्स में देखते हैं कि कोई भी चीज़ सही है अगर हमारे पेरेंट्स ने बोला है या अगर हम आज्ञा का पालन कर रहे हैं अपने पेरेंट्स की तो वो चीज़ सही है। जैसे मेहमानों का आदर करना, उनको चाय पानी के लिए पूछना, टाइम से सो जाना, या फिर ग्रीन वेजिटेबल्स खाना, मिल्क पीना, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमारी नॉर्मली मम्मियाँ बताती हैं हमें, मम्मी बोलती हैं, तो हम इसको एक तरह से सही मान लेते हैं। और क्यों सही मानते हैं? क्योंकि आज्ञा का पालन करना इस एज में बच्चों को सही लगता है और मोरालिटी को वो अपने इसी ढंग से देखते हैं। सेम कोई भी चीज़ अगर उन्हें punishment दिलाए या किसी भी चीज़ को, किसी भी काम को करने की वजह से उनको punishment मिले, तो वो चीज़ क्या हो जाती है, मोरली गलत हो जाती है, मोरली रॉन्ग हो जाती है। जैसे कि गाली देना या फिर पैसे चुराना अपने पापा की जेब से, या फिर किसी के साथ लड़ाई करना, ये सारी चीज़ें क्यों गलत होती हैं? क्योंकि बच्चों को ये लगता है कि फिर उनके पापा पिटाई करेंगे या कोई भी उनके घर से उनका बड़ा भाई या कोई भी उनकी पिटाई करेगा। तो इस स्टेज में मोरालिटी डिपेंड होती है obedience पर और punishment पर। तो अगर इसको नॉर्मल वर्ड्स में देखा जाए इसके फीचर्स, तो कोई भी चीज़ जो कि आपको punishment दिलाए या कोई भी चीज़ करने की वजह से जिसकी वजह से आपको punishment मिले, वो चीज़ मोरली रॉन्ग है। और अपने जो एल्डर्स हैं उनकी आज्ञा का पालन करना हमेशा क्या होता है, मोरली राइट होता है, नैतिक तौर पर हमेशा ठीक होता है। फॉर एग्जांपल, अगर इसी स्टेज के बच्चे से जो कि दो से चार साल की स्टेज का है, obedience and punishment stage का है, अगर उससे पूछा जाए कि जो हींस है उसने क्या सही किया या गलत किया, तो वो सीधे तौर पर कह देगा कि हींस ने बिल्कुल गलत किया, क्योंकि चोरी करना गलत है, ऐसा उसके पापा ने उसको बताया या उसकी मम्मी ने उसको बताया है। जो रेड लाइट वाला एग्जांपल था वो अगर हम बच्चे से पूछें कि एक ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर था और उसने एंबुलेंस को भी रेड लाइट पर नहीं जाने दिया, तो वो बच्चा बोलेगा कि उसने सही किया, क्योंकि कहीं ना कहीं उसके पेरेंट्स ने उसको ऐसा बताया था कि जो ट्रैफिक रूल्स हैं उनका जो पालन करना हमें सही होता है, हमेशा हमेशा सही होता है। वो ये नहीं सोच सकता बच्चा कि उस एंबुलेंस में कोई कहीं ना कहीं कोई पेशेंट भी हो सकता है जिसका हॉस्पिटल पहुंचना बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। तो यहाँ पर जो उसकी मोरालिटी है वो इस बात पे डिपेंड कर रही है कि उसके पेरेंट्स ने क्या बताया या उसके एल्डर्स ने उसको क्या बताया, और उनकी आज्ञा का पालन करना ही उसके लिए सही है।
सो, हमारी जो नेक्स्ट स्टेज आती है वो आती है Individualism and Exchange. इसमें जो हमारी मोरालिटी है वो दो चीज़ों पे डिपेंड होती है, सेल्फ इंटरेस्ट और म्यूचुअल Exchange. इस स्टेज में जो बच्चा होता है वो क्या होता है, वो अपने बारे में थोड़ा ज़्यादा सोचने लगता है और ये सोचने लगता है कि अगर मैं किसी के लिए कुछ करूँगा तो वो बदले में मुझे क्या देगा। अगर सेल्फ इंटरेस्ट की बात करें तो अग जो हमने एग्जांपल्स लास्ट स्टेज में पढ़े थे कि जैसे बच्चे इस स्टेज में आके बच्चे जो मेहमानों का आदर करते हैं, टाइम से सोते हैं या ग्रीन वेजिटेबल्स को खाते हैं, लेकिन इसके पीछे का रीज़न बदल जाता है। उनका रीज़न क्या हो जाता है कि अब उनकी मम्मी उनको वीडियो गेम खेलने देगी या और कोई ऐसी चीज़ जो उन्हें पसंद हो वो करने देगी। तो यहाँ पे एक तरह से वो अपने इंडिविजुअल के बारे में देख रहे हैं, अपने सेल्फ इंटरेस्ट के बारे में देख रहे हैं, वो चीज़ देख रहे हैं जिससे उनको मज़ा आता है और ये चीज़ उनके बदले में कहीं ना कहीं वो कर रहे हैं। सेम अगर एक एग्जाम्पल में अगर हम देखें कि दो बच्चे हैं, एक के पास एक वीडियो गेम है और दूसरे के पास नहीं है, और दूसरा पा दूसरा जो बच्चा है वो फिज़िकली स्ट्रांग है, तो एक बच्चा अब दूसरे बच्चे को वीडियो गेम खेलने देता है क्योंकि वो फिज़िकली स्ट्रांग है और कल को अगर उसकी लड़ाई होगी तो वो उसकी हेल्प करेगा, वो उसकी जगह से उसकी तरफ से लड़ सकता है। इस चीज़ को बोला गया है म्यूचुअल Exchange. जो सेकंड स्टेज होती है इसमें जो मोरालिटी होती है वो हमारी डिपेंड होती है अपने फ़ायदे पर और दूसरा बंदा हमारे लिए क्या कर सकता है उस चीज़ पर। इसी के अगर हम फीचर्स देखें तो in this morality is based on self interest and what others can do for me. वही जो मैंने अब तक बताया कि अपना फ़ायदा और दूसरे मेरे लिए क्या कर सकते हैं। सेम ही चीज़ को और भी नामों से बताया गया है जो कि है टिट फॉर टैट स्टेज, जैसे को तैसा, instrumental purpose stage and mutual benefit stage. अगर हिंज वाली सिचुएशन में अगर हम किसी सेकंड स्टेज के बच्चे को डालें तो वो क्या कहेगा कि चोरी करना ठीक है, लेकिन उसका रीज़न क्या होगा, क्योंकि मेरी वाइफ बढ़ने से बच जाएगी, क्योंकि मेरी, मेरी वर्ड यहाँ पे अंडरलाइन है, क्योंकि उसका सेल्फ इंटरेस्ट दिख रहा है। वाइफ किसकी है, मेरी है। अगर ये वाइफ किसी और की होती तो चाहे मर जाए उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन क्योंकि वो वाइफ उसकी है इसलिए उसको फ़र्क पड़ रहा है। सेम ही यहाँ पे जो अगर एक बच्चा है वो चोरी करता है और चोरी करना वो कहीं ना कहीं गलत है, लेकिन क्योंकि उसको चोरी करने के बाद जो कैंडी खा रहा है उससे उसको मज़ा आ रहा है, उसका सेल्फ इंटरेस्ट फुलफिल हो रहा है, उसको उसके उसको टेस्ट आ रहा है, तो इस केस में उसके लिए जो कैं चोरी करना वो क्या हो जाएगा, मोरली राइट हो जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं वो उसके सेल्फ इंटरेस्ट के फेवर में काम कर रहा है। तो यही था आपका individualism and exchange. So next video में हम देखेंगे कि लेवल टू जिसमें आती है कन्वेंशनल मोरालिटी, उसमें दो स्टेज दिए गए हैं, good interpersonal relationships and social system. So thank you so much for watching, and अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।